सब्सक्राइब कीजिए theperfectclasses channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट video सबसे पहले देखने के लिए।
स्टूडेंट्स, आप सभी का आपके चैनल theperfectclasses में स्वागत है। Directorate of education GNCT of Delhi की worksheet number 27 discuss कर रहे हैं बच्चों। CLASS 6 की worksheet है, SUBJECT ENGLISH है। 11 OCTOBER 2021 की worksheet है। टॉपिक है verb, कंटिन्यूड है। पहले भी हमने इसी के विषय में पढ़ा था, अब यहाँ पर भी यही पढ़ेंगे, कंटिन्यू कर रहे हैं, इसे जारी रख रहे हैं हम। ऑब्जर्व द फॉलोइंग सेंटेंसेस, जो निम्नलिखित वाक्य दिए हुए हैं इन्हें ऑब्जर्व कीजिए, ध्यान दीजिए इन पर। तो फर्स्ट है I go to school every day, तो मैं प्रत्येक दिन स्कूल जाती हूँ। गो के नीचे अंडरलाइन है तो ध्यान देना। नेक्स्ट है I went to the market yesterday, मैं कल बाजार गई थी। वेंट के नीचे अंडरलाइन है। नेक्स्ट है I had gone to Goa last year, मैं पिछले साल गोवा, गोवा गया था, तो गोन के नीचे अंडरलाइन है। तो बच्चों गो, वेंट, ठीक है, गॉन, ये गो की फॉर्म हो गई। गो फर्स्ट फॉर्म है, वेंट सेकंड फॉर्म है, गॉन थर्ड फॉर्म है। तो सेंटेंस जैसा होगा उसके अकॉर्डिंग हमें verb की फॉर्म यूज़ करनी पड़ती है। आगे देखते हैं, इन द अबव सेंटेंस, ऊपर दिए हुए वाक्यों में the three forms of the verb go that is go, went, gone are used. तो देखिए तीनों फॉर्म्स यूज़ की गई हैं verb गो की। एक तो फर्स्ट फॉर्म है उसकी गो, सेकेंड फॉर्म हो गई वेंट, थर्ड फॉर्म हो गई gone. We can observe that in sentence 1 go tells us about the everybody act. जो फर्स्ट सेंटेंस में पहले वाक्य में हमने गो यूज़ किया वो हमें प्रतिदिन किए जाने वाले कार्यों के बारे में बताता है, मतलब जो कार्य बच्चों हम अभी प्रेजेंट में कर रहे हैं, ठीक है, जो हम डेली करते हैं। Sentence 2 went tell us about the act of the past. Went हो गई इसकी सेकेंड फॉर्म, इसे पास्ट फॉर्म भी बोलते हैं। तो ये हमें जो पास्ट के कार्य होते हैं ना, जो समय बीत गया उस समय के कार्य, उसके बारे में बताता है। क्योंकि देखिए यहाँ क्या लिख रहा था, मैं कल बाजार गई थी, बीते हुए कल की बात हो रही है। अब आगे क्या है, gone tells us about the act that is finished in the past. Gone जो है verb की थर्ड फॉर्म, वो हमें बताती है कि बीते हुए समय में भी हमारा कार्य समाप्त हो गया है। मतलब एक साल पहले की बात बता रहा था वो कि मैं एक साल पहले या पिछले साल में गोवा गया था, तो चले गए और वो काम खत्म हो गया, तो बीते हुए समय में वो काम फिनिश हो गया, उसकी बात हो रही है। आगे देखते हैं, go is the root form of verb और verb की फर्स्ट फॉर्म। गो को हम जिसकी रूट फॉर्म बोलते हैं, इसे verb की फर्स्ट फॉर्म भी बोला जाता है। Went is the past form of the verb और verb की सेकेंड फॉर्म। वेंट verb की पास्ट फॉर्म है या फिर इसे verb की सेकेंड फॉर्म भी बोलते हैं हम। Gone is the past participle form of the verb और verb की थर्ड फॉर्म। गॉन जो है बच्चों इसे हम पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म बोलते हैं या फिर इसे हम verb की थर्ड फॉर्म भी बोलते हैं। देखिए यहाँ पर थ्री फॉर्म्स दिखाई हुई हैं verb की, एक हो गई गो, वेंट, गॉन, ठीक है। सेकंड हो गई राइट, इसकी पास्ट फॉर्म है रॉट और इसकी पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म है रिटन, राइट, रॉट, रिटन। ऐसे ही draw, drew, drawn. Go means होता है जाना, राइट मीन्स लिखना, ड्रॉ मीन्स खींचना किसी चीज़ को, ठीक है। ड्रॉ मीन्स ड्रॉ करना भी होता है। अच्छा, ये है verb की फर्स्ट फॉर्म, ये verb की सेकंड, ये verb की थर्ड फॉर्म। नेक्स्ट देखते हैं, there are many verbs in which verb की सेकंड फॉर्म एंड verb की third form from form the verb can be formed by just using ed. For example, कुछ फॉर्म जो बनाई जाती हैं बस केवल ईडी ऐड करके बनाई जाती हैं, जैसे कि यहाँ प्ले की हो गई, प्ले मीन्स खेलना, इसकी सेकेंड फॉर्म हो गई played, third form played. Jump की, जंप मीन्स होता है कूदना, इसकी सेकेंड और थर्ड फॉर्म में ईडी लग जाएगा, जंप्ड जंप्ड हो जाएगा। ऐसे ही पेंट मीन्स पेंट करना, इसकी सेकेंड और थर्ड फॉर्म में ईडी लग जाएगा, पेंटेड पेंटेड। ऐसे ही बच्चों क्लोज मीन्स बंद करना और इसकी सेकेंड और थर्ड फॉर्म में भी ईडी लग जाएगा, ठीक है, डी लगेगा ओनली, डबल ई तो नहीं आएगा। तो ये क्लोज्ड हो गया। टच्ड में ईडी लग जाएगा, टच्ड टच्ड हो जाएगा। ओपन में ईडी लग जाएगा, ओपन ओपन। क्लोज मीन्स होता है बंद करना, टच मीन्स छूना, ओपन मीन्स खोलना किसी चीज़ को, ठीक है। अब आगे देखते हैं। Now let us make an attempt to complete the table below. देखिए यहाँ verb की फर्स्ट फॉर्म है स्पीक, तो इसकी सेकंड फॉर्म क्या होगी, स्पोक, थर्ड फॉर्म होगी स्पोकन, तो आप यहाँ लिखेंगे स्पोक। नेक्स्ट, कुछ फॉर्म ऐसी होती हैं उसमें ईडी नहीं लगता, अलग तरीके से होती हैं, जैसे फ्लाई की सेकंड फॉर्म हो गई फ्लू, तो इसकी थर्ड फॉर्म हो जाएगी फ्लोन, ठीक है। फ्लाई मीन्स उड़ना, ये इसकी फर्स्ट फॉर्म है, ये सेकंड, ये थर्ड हो गई। रन मीन्स होता है दौड़ना, इसकी सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म हो जाएगी रेन रेन, ठीक है। अब कम, कम मीन्स आना होता है, इसकी सेकंड फॉर्म हो जाएगी केम, फिर थर्ड फॉर्म फिर से कम हो जाएगी, कम केम कम। तो बच्चे ये कुछ verb की फॉर्म्स थी जो हमने पढ़ी। मिलते हैं नेक्स्ट video में। video अच्छी लगी हो तो शेयर कर देना, और ये जो ये वाली एक टेबल बनानी है आपको सेम ऐसी एक ये बनानी है नोटबुक में, ठीक है। बाकी समझने के लिए था, समझाने के लिए वो आपने समझ लिया। Okay, thanks for watching.